ये एक राजा की अद्बूत कहानी है एक राजकुमार अपने पिताजी को रोज दम करता था कि मुझे आपकी जमीन चाहिए राजा ने कहा देखो मेरे पास इतनी जमीन है ये स्क्वैर्च इतनी और हर रोज मैं तुम्हें इसकी आदी आदी करके दूँगा सबसे पहले दिन इसकी आदी और हर अगले दिन बची हुई जमीन की आदी जमीन तुम्हें देता रहोगा तो सवाल ये है कि उस राजकुमार को बहुत दिनों बार राजा की कितनी जमीन मिली अब ये हम जोमेट्रिक सीरीज की तरह भी कर सकते हैं लेकिन इस पेपर को काट कर भी इस सवाल का हर निकाल सकते हैं चलिए देखते हैं अब किसी भी स्क्वेर को अगर हम डाइगनल की तरफ से काटते हैं तो वो स्क्वेर दो बराबर भागो में बढ़ जाता है और दो त्रिकोंड आइसोसिलिस ट्राइंगल्स होते हैं जिसका एक अंच 90 डिगरी का और बाकी दोनों अंच 45 पैतालिस डिगरी के इसलिए राजा ने सबसे पहले दिन डाइगनल की तरफ से अपने जमीन के दो टुकडे करे और पहले जमीन का एरिया एक बटे दो था दूसरे दिन बचीवी जमीन के फिर से उसने दो टुकडे करे और ये जो दो त्रिकोंड बने एक त्रिकोंड का शेतरफल एक बटे चार था तीसरे दिन बचीवी जमीन के फिर से दो टुकडे करे जिससे एक का एरिया एक बड़े आठ हो गया अब मज़े की बात ये है कि ये जितने भी त्रिकोन है ये सारे ही त्रिकोन एक जैसी ही शेप के है पहले वाले को अगर हम सबसे बड़े त्रिकोन के उपर रखें तो आप देखेंगे सब की शेप सेम है सब ही 90, 45, 45 डिगरी के त्रिकोन है चौथे दिन उसने फिर से इसके दो टुकड़े करे और अब इसका एरिया एक बड़े 16 हुआ पाचवे दिन फिर से टुकड़े करे और इसका एरिया हुआ एक बड़े 32 और इस तरह से अगर ये खेल चलता रहा तो हम देखेंगे कि राजकुमार को कभी विराजा की पूरी जमीन नहीं मिल पाएगी एक छोटा सा टुकड़ा हमेशा बचा ही रहेगा इसलिए जोमेट्रिक सीरीज का जोड है एक और ये काम हम स्क्वेर को डाइगनल की जगे लंबाई में काट कर करके भी देख सकते हैं देखिए इस तरह से लंबाई में अगर हम काटते रहेंगे तो जमीन आधी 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 छोटे छोटे भागों में बढ़ती रहेगी और ये ही है जोमेट्रिक सीरीज का फॉर्मूला तो देखा हमने किस तरह से हम जोमेट्रिक सीरीज का जोड काट कर भी निकाल सके हैं